Hello children, hello all of you. हम आपको आरबीएससी क्लास फोर्थ की हिंदी करा रहे थे, जिसमें कि इस सीरीज में ये आज आपका फोर्थ चैप्टर है, ठीक है। इससे पहले के चैप्टर यदि आपने नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, वहाँ आपको सभी मिल जाएंगे। फोर्थ चैप्टर आपका है पेड़ों के बारे में, ठीक है। तो फोर्थ चैप्टर हम पढ़ेंगे जिसमें कि हम जानेंगे कि पेड़ क्या होते हैं, ठीक है। अगर आप कोई और सब्जेक्ट का वीडियो भी देखना चाहते हैं तो आप मैं, यू, मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट चेक करिएगा, वहाँ पे आपको सारे क्लास बाय जो सब्जेक्ट बाय सब मिलेंगे, ठीक है। सारे सब्जेक्ट के वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ आपको पिक्चर में बहुत सारे पेड़ दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। आपकी बुक में भी दिए हुए हैं, आप बुक खोल के देख लीजिएगा, बुक में भी इस तरह की पिक्चर आपको दिखेगी, ठीक है। यहाँ देखो आपको पेड़ दिखाई दे रहे हैं, तो इनके बारे में ही आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, धरती की श्रृंगार पेड़ हैं, ठीक है। क्या है पेड़? धरती की श्रृंगार है पेड़। जब पेड़ पौधे होते हैं, हरियाली होती है, तो धरती हमारी बहुत ही सुंदर दिखाई देती है, ठीक है। जीवन के आधार पेड़ हैं और बिना पेड़ों के जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है, ठीक है। तो अगर पेड़ नहीं होंगे तो हम भी नहीं होंगे पृथ्वी पर, इसलिए पेड़ों का होना बहुत जरूरी है, ठीक है। जब पेड़ होंगे तभी जीवन भी संभव है, हमारा भी और जीव जंतुओं का भी, ठीक है। पेड़ हमें छाया देते, स्वयं शीत गर्मी सहते, बिना मुकुट के राजा हैं ये, कितने मनमोहक लगते हैं, ठीक है। पेड़ सर्दी में गर्मी में सब में रहते हैं, सब कुछ ये सहते हैं, लेकिन हमें छाया देते हैं, हमें फल फूल देते हैं, ठीक है, हमें ऑक्सीजन देते हैं और ये पृथ्वी को सुंदर भी बनाते हैं। जंगल के परिवार पेड़ हैं, पंछी के घर बार पेड़ हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कि जो पक्षी होते हैं वो पेड़ों पर ही उनका बसेरा होता है, ठीक है। जहाँ पेड़ है शीतलता है, शीतलता से मेघ बरसते, सूखी धरती हरियाती है, ताल तलैया सारे भरते, ठीक है। क्या मतलब हुआ इसका कि जहाँ पेड़ होते हैं वहीं शीतलता भी होती है, ठीक है। जहाँ पेड़ नहीं होंगे वहाँ शीतलता भी नहीं होगी, और शीतलता से ही मेघ बरसते हैं। मेघ कैसे कहते हैं? बादलों को, ठीक है, बारिश करना। तो शीतलता से ही मेघ बरसते हैं। सूखी धरती, जो हमारी धरती है वो सूखी धरती जब हो जाती है तो पानी बरसता है, तो धरती पे हरियाली आती है, ठीक है, पेड़ पौधे घास सब उगती है। और ताल तलैया सारे भरते, ठीक है, बारिश में जितने भी तालाब हैं वो नदियां हैं सब भर जाती हैं, ठीक है।
धरती के उपहार पेड़ हैं, खुशहाली के द्वार पेड़ हैं, ठीक है? हमारी पृथ्वी के लिए ये बहुत बड़ा उपहार है और यही हमारे खुशी का कारण भी है, खुशहाली के द्वार भी पेड़ों को ही कहा गया है। स्वस्थ बनाते, श्रम हर लेते, ठीक है? ये हमें स्वस्थ बनाते हैं और हमारा श्रम हर लेते हैं, हमें फूल फल मेवे देते, ठीक है? हमें पेड़ों से ये सब चीज़ मिलती है। करते हैं संपन्न सभी को, पर न किसी से कुछ भी लेते, ठीक है? ये पेड़ क्या है? सिर्फ़ देते हैं, हमसे कुछ ये लेते नहीं हैं। हमें सिर्फ़ क्या करना चाहिए? पेड़ लगाने चाहिए और इनकी सुरक्षा करनी चाहिए, ठीक है? और हमें इन पेड़ों से सब कुछ मिलता है। करते नित्य उपकार पेड़ हैं, सेवा के अवतार पेड़ हैं, ठीक है? ये देखो बच्चे हैं, ये पेड़ लगा रहे हैं तो हमें पेड़ लगाते रहना चाहिए और पेड़ों की देखभाल भी करनी चाहिए, ठीक है? जिससे कि हमारा जीवन भी बना रहे। चलिए, यहाँ जो भी कविता में शब्द आए हैं, वो उनके अर्थ यहाँ पे दिए गए हैं। श्रृंगार का मतलब क्या होता है? श्रृंगार का मतलब होता है सजावट, ठीक है? तो श्रृंगार का मतलब क्या है? सजावट, शीत। शीत का मतलब होता है ठंडा, ठीक है? शीत का मतलब क्या होता है? ठंडा। मनमोहक, मन को भाने वाला, मन को सुंदर लगने वाला, ठीक है? मनमोहक, सुंदर या मन को भाने वाला। पंछी कहते हैं, पक्षी कहते हैं पक्षी को, ठीक है? जो पक्षी होते हैं उनको कहते हैं पंछी कहिए या पक्षी कहिए आप। उपहार कहते हैं भेंट को या सौगात को। उपकार का मतलब होता है भलाई, ठीक है? भलाई करना। चलिए, अब यहाँ से उच्चारण के लिए अब आपको इनको बोल बोल के देखना है। उच्चारण का मतलब क्या है? आपको बोल बोल के देखना है। जैसे श्रृंगार, ठीक है, स्वस्थ, श्रम, संपन्न और तलया, इनको आपको बार बार बोलना है और लिखकर भी देख लेना ताकि आप गलती ना करें लिखने में, ठीक है। सोचें और बताएं, यहाँ आपको सोचना है और बताना है। तीन यहाँ पर आपको सेंटेंस दिए गए हैं, तीन क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आपको देने हैं, ठीक है। तो पृथ्वी का श्रृंगार किसे कहा गया है? ये हमने पढ़ा था कविता में कि पृथ्वी का श्रृंगार किसे कहा गया है, तो पृथ्वी का श्रृंगार पेड़ को बताया गया है। तो आप क्या लिखेंगे इसमें कि पृथ्वी का श्रृंगार पेड़ को बताया गया है। आप ऐसे वीडियो को रोक कर लिख लीजिएगा।
सेकंड में, पेड़ को कैसा राजा बताया गया है? तो पेड़ को कैसा राजा बताया गया था? पेड़ को बिना मुकुट का राजा बताया गया है, ठीक है? तो आप सेकंड का आंसर लिखेंगे, पेड़ को बिना मुकुट का राजा बताया गया है। थर्ड, पेड़ों को किसका अवतार माना गया है? तो पेड़ों को किसका अवतार माना गया है? पेड़ों को सेवा का अवतार माना गया है, ठीक है? पेड़ सिर्फ़ सेवा करते हैं, वो सबको देते हैं और उनसे कुछ भी, हमसे कुछ लेते नहीं हैं, वो सिर्फ़ हमें देते ही हैं, ठीक है? तो पेड़ों को सेवा का अवतार बताया गया है। चलिए लिखें, अब यहाँ आपको लिखना है, ठीक है? जो मैंने पहले से लिख दिया है, आप वीडियो को रोक कर आप लिख लीजिएगा। तो क्या है, कविता में पंक्तियाँ आई हैं जिन्हें आपको पूरा करना है, ठीक है? तो इनको आपको सबको क्या करना है, पूरा करना है। जैसे पेड़ हमें छाया देते, ठीक है, और उसके बाद क्या आया था, पेड़ हमें छाया देते, स्वयं शीत गर्मी सहते, ठीक है। तो आप क्या इसमें भरेंगे, ये वाला जो रेड से लिखा हुआ है ये आपको भरना है, ठीक है। आप भरेंगे इसमें स्वयं शीत गर्मी सहते। फिर बिना मुकुट के राजा हैं ये कितना मनमोहक लगता है। आपको क्या लिखना है यहाँ पे, ये कितना मनमोहक लगता है, ये आपको यहाँ पर भरना है, ठीक है। फिर सेकंड वाले में जहाँ पेड़ है शीतलता है, हमने देखा था अभी क्या लाइन आपको कैसे पूरी करनी है, जो रेड लिखा है ये आपको भरना है, ठीक है। जहाँ पेड़ है शीतलता है, शीतलता है, शीतलता से क्या है, मेघ बरसते हैं, ठीक है। शीतलता है तो क्या है, मेघ बरसते हैं। शीतलता से ही, जहाँ शीतलता होती है वहीं मेघ बरसते हैं। सूखी धरती हरियाती है, और जो सूखी धरती है उसमें हरियाली आ जाती है, ठीक है। यहाँ पे हरियाली है। फिर ताल तलैया सारे भरते, ठीक है। आप कविता से देखकर भी लिख सकते हैं, वहां दिया हुआ है। अब सही उत्तर का क्रमाक्षर कोष्टक में लिखें। अब यहाँ पे जो आपको सही है वो आपको लिखना है, ये आपको ब्रैकेट दिए हैं उनमें। तो हमारे जीवन का आधार कौन है, हमारे जीवन का आधार पेड़ है, ठीक है। तो आपको यहाँ वाह कर देना है, ठीक है। हमारे जीवन का आधार पेड़ है, तो आपको यहाँ पे बा ऑप्शन भर देना है, ठीक है, ठीक है, ये वाला भर देना। पेड़ हमेशा कार्य करते हैं, कैसा कार्य करते हैं पेड़ हमेशा? पेड़ हमेशा उपकार का कार्य करते हैं, ठीक है। उपकार कर, करने का काम कौन करता है, पेड़ करते हैं। तो आप यहाँ पे क्या भरेंगे, सा भरेंगे, ठीक है। तो उपकार करने का काम पेड़ करते हैं, पेड़ हमेशा उपकार करने का काम करते हैं।
अब यहाँ आपको क्वेश्चन दिए गए हैं जिनके आंसर देने हैं आपको। तो थर्ड में आपसे पूछा गया है, जहाँ पेड़ है वहाँ क्या है? तो जहाँ पेड़ है वहाँ शीतलता है, ठीक है। तो यहाँ आप क्या लिखेंगे? जहाँ पेड़ है वहाँ शीतलता है। थर्ड का आंसर आप लिख लेंगे। फोर्थ में पेड़ किसके घर बार हैं? तो पेड़ किसके घर बार घर बार है? पेड़ जो है वो पक्षियों के घर बार है, ठीक है। तो फोर्थ में आप लिखेंगे जो पेड़ हैं वो पक्षियों के घर बार हैं। फिफ्थ में पेड़ हमारे लिए क्या क्या करते हैं? तो पेड़ हमारे लिए क्या क्या कर, करते हैं? पेड़ हमें छाया देते हैं, बारिश करते हैं और पेड़ हमें स्वस्थ बनाते हैं। पेड़ों से हमें फल, फूल और मेवे मिलते हैं। तो आप लिख लीजिएगा ऐसे फिफ्थ का आंसर कि पेड़ हमें छाया देते हैं, बारिश करते हैं। पेड़ हमें, क्योंकि पेड़ों के कारण ही बारिश होती है, पेड़ हमें स्वस्थ बनाते हैं, ठीक है। पेड़ों से हमें क्या क्या मिलता है? फल, फूल और मेवे मिलते हैं, ठीक है। भाषा की बात, अब यहाँ आपको भाषा की बात करनी है, ठीक है। भाषा की बात में आप क्या करेंगे, जैसे पाठ में शीत और गर्मी शब्द आए हैं, ठीक है। पाठ में हमने देखा था कौन कौन शब्द आए हैं, शीत और गर्मी शब्द आए हैं। ये एक दूसरे का विपरीत अर्थ दे रहे हैं, ठीक है। शीत और गर्मी अगर हम देखें दोनों एक दूसरे के उल्टे हैं, दूसरे एक दूसरे के विपरीत अर्थ दे रहे हैं। नीचे दिए गए शब्दों के विपरीत अर्थ वाले शब्द आपको लिखने हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे छाया है, राजा है, ठीक है, सूखी, सुखी, भरा और दूर, फिर यहाँ पे ऊपर, छोटा, पक्का, अंदर और उजाला। कुछ के तो आपको पता ही होंगे, कुछ के आपको याद होंगे, कुछ आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे कि ऊपर का आपको पता ही होगा, नीचे होता है, ठीक है, ऊपर का नीचे होता है। इस तरह से छोटे का, छोटे का भी आपको पता होगा, बड़ा होता है, ठीक है, ठीक है। और छाया का क्या आप लिखेंगे? छाया का धूप करिएगा, राजा का रंग होता है, ऐसी सूखी का गीला या फिर हरा, ठीक है। भरा का क्या होगा? खाली, दूर का पास, ऊपर का नीचे, ठीक है। तो आपको याद ही होगा, छोटा का बड़ा, पक्का का कच्चा, अंदर का बाहर, उजाला का अंधेरा, ठीक है। तो ऐसे आप इनको पूरा कर लेना। उजाले की जगह आप अंधेरा कर लेना और अंदर की जगह आप क्या लिखेंगे? बाहर, पक्के की जगह कच्चा लिखेंगे, छोटे की जगह बड़ा लिखेंगे।
ऐसे ऊपर की जगह आप नीचे लिखिएगा, ठीक है। दूर का पास कर लेना, भरे का खाली कर लेना, सुखी का गीला, राजा का रंग और छाया का धूप, ठीक है। इनको आप लिख लीजिए। अब नीचे आपको दिया है कुछ जिसमें आपको चर्चा करनी है। यहाँ बता रहे हैं कि चर्चा करिए, ठीक है। क्या करना है आपको? दो दो के समूह बनाकर चर्चा करो कि हमें पेड़ों से क्या क्या फायदे हैं, ठीक है। तो ये आप अपने स्कूल में अपने फ्रेंड के साथ, अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक दूसरे से बात कर सकते हैं कि पेड़ों से हमें क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो बात करने से आपको क्या फ़ायदा होगा कि जब आप एक दूसरे से पूछेंगे, बात करेंगे तो कुछ जानकारी आपके पास होगी, कुछ आपके फ्रेंड के पास होगी, ठीक है। तो आपकी जानकारी आपस में बात करके बढ़ जाएगी, ठीक है। तो आप एक दूसरे से पूछेंगे, घर में भी आप पूछ सकते हैं अपने भाई बहनों से, अपने बड़े भाई बहनों से या अपने मम्मी पापा से ही पूछ सकते हैं। तो इससे जो है जितनी आपको जानकारी है उसमें आपकी जानकारी और ज़्यादा बढ़ जाएगी कि आपको पेड़ पौधों से क्या क्या फ़ायदे हैं, ठीक है। यह भी करें। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन और हैं जो आपको करने हैं, जैसे कि तुम्हें पेड़ कैसे लगते हैं और क्यों, ये तो आप बताएँगे, ठीक है। अगर पेड़ नहीं होते तो क्या होता, हमने पढ़ा था पाठ में, अगर पेड़ नहीं होंगे तो जीवन भी नहीं होगा, हम भी नहीं होंगे। पेड़ों की छाया कब अच्छी लगती है, ठीक है, जब बहुत कड़ी धूप होती है तो पेड़ों की छाया अच्छी लगती है। ऐसे ही आपके आसपास पाए जाने वाले पेड़ों के नाम मेरे संकलन में लिखें। अब आपको आपके आसपास कौन-कौन से पेड़ हैं ये तो आप ही बताएँगे, ठीक है। तो चलिए आप कैसे लिख सकते हैं फर्स्ट का, जैसे कि तुम्हें पेड़ कैसे लगते हैं तो आप बता सकते हैं कि पेड़ हमारे हमें मनमोहक लगते हैं, हमें अच्छे लगते हैं, ठीक है, क्योंकि ये हमें क्या देते हैं, फल फूल मेवे व दूसरी चीज़ें भी देते हैं, ठीक है। ये हर तरह से हमारे लिए लाभदायक होते हैं, ठीक है, ऐसे आप लिख सकते हैं इसे। दूसरे में अगर पेड़ नहीं होते तो क्या होता, ठीक है, तो आप लिखेंगे इसमें कि अगर पेड़ नहीं होते तो छाया भी नहीं होती, ठीक है, हमें छाया नहीं मिलती और हमें श्वास लेने के लिए शुद्ध हवा नहीं मिलती, ठीक है। अगर पेड़ नहीं होते तो छाया भी नहीं मिलती और हम श्वास भी लेने के लिए भी हमें शुद्ध हवा नहीं मिलती और बारिश नहीं होती, फल फूल मेवे लकड़ी व दवाइयाँ इत्यादि चीज़ें नहीं मिल पाती। ना हमें फल मिलते, ना फूल मिलते, ना न मेवे, ना लकड़ियाँ और ना ही दवाइयाँ मिलती, ठीक है। और धरती इतनी सुंदर दिखाई नहीं देती, ठीक है, और धरती भी हमारी सुंदर नहीं होती, ठीक है। अब पेड़ों की छाया कब अच्छी लगती है, तो पेड़ों की छाया कब कब अच्छी लगती है, पेड़ों की छाया गर्मी में अच्छी लगती है, ठीक है, ऐसे आप लिख सकते हैं।
अब इसका लास्ट वाले का आप बताएँगे, क्योंकि या तो आपको पता होगा कि आपके घर के आसपास कौन कौन से पेड़ हैं, ये आप मुझे आप कमेंट करके बताएँगे, ठीक है? ये आपके लिए होमवर्क है जिसे आप कमेंट करके बताएँगे। जीवन का आधार पेड़ है, धरती का श्रृंगार पेड़ है, ये आपका एक थॉट है इसमें, ठीक है? और ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है, इसके बाद हम फिफ्थ चैप्टर करेंगे। और कोई चीज़ नहीं समझ में आई है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you all of you, thank you for watching.